हेलो एंड गूड मोर्निंग एवरीबडी दोस्तो आज है जैनरी 26 आज है हमारा रिपबलिक डे तो सभी को रिपबलिक डे की बहुत-बहुत बधाई हों बहुत-बहुत कॉंग्रैचुलेशन्स है आज कि दिन हमारे देश में 26 जैनरी 1950 को हमारा जो कॉंसिटुशन है उसके स सभी प्रोविजन्स पूरी तरह से लागू हो चुके थे हाला कि इसके अपर जो सिगनेचर हो गए थे वह फाइनली हमारे 26 नुवंबर 1949 को हो चुके थे लेकिन फिर भी हम लोग ने कुछ महीने का वेट किया था क्योंकि उसके पीछ एक हिस्टोरिकल रेलेवेंस होता है त इसके बारे में करेंगे प्रियांबल वगारा के बारे में बात करेंगे आज टोपिक हम लोग उनकों से डिसकुशन्स करने वाले हैं अब देख लेते हैं तो इस बार किश्मीर के अंदर हिमाचल के अंदर ना के बराबर स्नोफॉल हुआ है उसका रीजन क्या है वो उसको लेके जो सुप्रीम कोट के अंदर इशू चल रहा है गोवर्मेंट को वहाँ पर क्या औरगुमेंट है थोड़ा सो उसको देखेंगे और ये कोट के अंदर मामला है जब ये मामला फाइनली बाहर आएगा फाइनल वरडिक आएगा तो बहुत लैंडमार्क जज्में से हालां कि कुछ fundamental rights भी यहाँ इंक्लूड हैं जैसे हमारा article 30 वो हम लोग prelims के perspective से भी कर सकते हैं ठीक है जी आगे बढ़े मुलार पेरियार डैम ये एक repeated सा topic है दो चार महीनी के बाद repeat होता रहता है और मैं भी हमेशा इस topic को लेता हूँ क्योंकि नए students भी platform से जुड़ते रह ले और जो पुराने students हैं जिन्होंने ये topic किया हुआ है उनका थोड़ा बहुत revision हो जाता है तो इसलिए मैं इसको थोड़ा cover करेंगे मुला पेर डैम के बारे में इसकी history जानेंगे present relevant जानेंगे केरला तमिलनाडो के बीच में क्यों issue चलता है इस डैम को लेके वो थोड़ा क्या impact होता है हमारी society पे हमारी health पे individual लेवल पे community लेवल पे वो सब हम यहाँ पर देखने वाले हैं और थोड़ा सा इसके बारे में बात करेंगे तो यह आप इसे disaster management GS paper 3 के perspective से भी cover कर सकते हैं ठीक चलिए थोड़ा आगे बढ़ें तो एक editorial आज हम लोग करेंगे Republic and Constitution हालां कि to be honest उतना दमदार मुझे नहीं लगा जितना होना चाहिए था Republic Day पे बढ़ ठीक है थोड़ा बातचित कर लेंगे इसके अंदर जादतर government को ही जो है थोड़ा criticize किया गया है काफे critical तरीके से खर जिक्स पर जो अपने लिए important point होका हम लोग निकाल लेंगे ठीक है जी चलने स के अंदर स्नोफोल नहीं हुआ है बहुत सारे hill stations जहां पे हजारों की संखे में टोरिस्ट जाय करते थे हर साल इस बार जातो रहे हैं ये उमीद से के स्नोफोल होगा लेकिन बैचारे जो है वो बहुत ही निराशा के साथ वापिस आ रहे हैं बड़ी दिक्कत हो रही है मर्ग दाम की जगह है ये कश्मीर में 12 मुला डिस्टिक में यहां पर विंटर स्पोर्ट हुआ करते थे स्कींग रिजोल्ट हुआ करते थे इस बार देखे वह घास है वह भी एकदम बिलकु ड्राई तो यह हालत नजर आ रही है क्यूं है ऐसा देखे और हमारे जो आइमड 7% shortfall हुआ है मतलब हुआ ही नहीं मांगे चलिए 99.7 तो 100 ही हो गया है ना only 0.3% का snowfall हुआ है इससे खराब हालत 1996 में थी लेकिन उस समय भी जो shortfall था वो 19.6% था मतलब ऐसा नहीं है कि यह पहली बार हुआ है but this is a very rare event लेकिन जब आप historical perspective से देखते हो तो rare event भी आपको काफी सारे नजर आ जाते हैं बट ऐसा कभी कभी हो सकता है कश्मीर और हिमाचल पर snowfall की तो इस बार जो है भवानी मालिक है हुआ ही नहीं है extremely dry winter हमारे यहां पे आया है गुलमर्ग और पहल गाम जहां पर winter sports हुआ करते थे मैंने आपको बताया कि वहां पे नहीं हुआ है right उसके क्योंकि आपको base प्रवाइड करवाता है content प्रवाइड करवाता है reason क्या है snowfall ना होने के यहां पर basically तीन रीजन बताये गए हैं पहला reason है western disturbance नहीं आना दूसरा reason है एलनीनो conditions होना और तीसरा reason है absence of the strong jet stream तीन कारण है तीनों कारण को आप लोग एके करके explain करोगे तो पुरा answer आपका तयार हो जाएगा पहले देख लेते हैं western disturbance western disturbance का मतलब मतलब देखे वैसे तो सरदियों में महोल ठीठाग चल रहा होता है और लोग धोड़ा बहुत काम पे जा रहे होते हैं मूफलियां खा रहे होते हैं रेवडियां खा रहे होते हैं चाय वाई समोसा खा रहे होत इसमें अचानक से कुछ disturbance आ जाती है अचानक से गंगेटिक प्लेंस के अंदर बारिश शूर हो जाती है तो disturbance ही हुई न ऐसे हिमाचल उतरखंड कश्मीर में स्नोफोल हो जाता है यह भी disturbance हुई लेकिन disturbance आई कहां से यह इंडिया से जिनरेट नहीं हुई है यह disturbance आई है तो वहां से जो cyclone rise करते हैं वो cyclone jet stream की help से इंडिया की तरफ आते हैं इरान को अफगानिस्तान को पाकिस्तान को क्रोज करते हुए इंडिया में आके rainfall करते हैं गंगेटिक प्लेंस के अंदर especially यहाँ पे जादा rainfall करते हैं गंगेटिक प्लेंस का तो 20-30% जो rainfall है वो यहीं भ सब्सक्राइब आता है तो hilly areas के अंदर snowfall होता है यह एक यूजली process होता है लेकिन यह समार क्या हुआ western disturbance या तो आई ही नहीं अभी तक आई है तो एक आधी आई है वो भी बहुत minimum उसके intensity बहुत कम थी तो western disturbance के जो storms होते हैं वो mid latitude regions मतलब यह बात कर रहा है Mediterranean Sea की वहाँ से originate होते हैं फिर North India की तरफ आते हैं western disturbance जब इंटर में आती है तो इसकी वज़े से foggy conditions create होती है foggy conditions जब create होती है तो afternoon के बाद में जो है sunshine ठीक ठाक आता है जिसकी वज़े से थोड़ा ground level का temperature improve हो जाता है देखे जब foggy condition नहीं होती right तो तब हमारा ground extremely extremely cold हो जाता है क्योंकि जो terrestrial radiations है वो सारी के सारी space में चली जाती है और हमारा surface extremely cold हो जाता है लेकिन जब foggy conditions होती है तो कुछ heat atmosphere के अंदर trap हो जाती है जिसकी वज़े से temperature extremely cold नहीं हो पाता यह इसका मामला कहना है तो western disturbance के वज़े से वो जो moisture आता है उस moisture के वज़े से थोड़ा सा temperature ठीठाक सा हो जाता है यह इसका कहना है हालाकि इसका counter argument भी है लेकिन फिला आपला भी इसको ही मान के चलें they also when the temperature are low result in the snowfall ठीक है तो मैंने को बता है कि हिली अरियास के अंदर snowfall आता है और वो जो snowfall बाद में melt होता है तो इसके वज़े से हमारे rivers के अंदर water आता है obviously तो जो melting glacier contribute to the water available in the ganga अरे भाई सिधी सी बाता जब snowfall होगा तभी तो glacier strong होंगे ठिक होंगे और बाद में वही गंगा यमना रिवर के अंदर पानी आता है और हमारी wheat crops के लिए बड़ा लाबधायक है western disturbance जैसको मैंने को बताया usually क्या होता था generally December और January के महीने में five to seven western disturbance आ जाये करते थे लेकिन इस बार एक भी नहीं आया है एक छोटा साय था लेकिन इसको कोई खास relevance था नहीं there were two western disturbance in this period अच्छा जो western disturbance आया भी आ एक छोटा साय एक थोड़ा सा हलका सा बड़ा आया था यह western disturbance गंगेटिक प्लेन की बजाए गुजरात नोर्थ महराश्टरा इस्ट राजयस्थन और मध्या प्रदेश के अंदर थोड़ा बहुत rainfall करके चले गए गंगेटिक प्लेन सूख ही रहा गया कश्मीर सूख ही रहा गया हिमाचल उत्रकंड सूख ही रहा गया यह दिक्कत है पहला है western disturbance का ना आना और अगर आ भी रहे हैं तो वो वहाँ पे नहीं आ रहे हैं जहां पे यूजली आया करते थे तो एक तो यह रीजन हो गया दूसरा अलनीनो अरे अलनीनो का मतलब ही होता है कि हमारा जो पैसिफिकोशन है वो वोर्म हो गया है और भया जब पैसिफिकोशन गरम हो जाएगा तो उसका इंपेक्ट क्या इंडिया पे नहीं पड़ेगा 110 परसंट पड़ेगा तो western disturbance जो दिसंबर जनुरी में आया करते थे तो of course हो गया है इंडिया में जो दिसंबर है that is the hottest December ever जनुरी तो होटेस्ट नहीं है लेकिन दिसंबर होटेस्ट है तो दिसंबर जब होटेस्ट हुआ तो western disturbance आया नहीं तो यह थोड़ी दिक्कत हो गई थोड़ा सा चल यह तो कोई बड़ी बात नहीं है इसका reason क्या हो सकता है कु जबरी और मार्च में शिफ्ट हो गया है तो अगर आप देखेंगे अभी अगले महिने में और मार्च में western disturbance आएगी थोड़ा स्नौफोल भी होगा और जो ग्रेट नोथ हिंडिन प्लेंस है यहां पर कुछ स्नौफोल रेंफोल वगरा भी डेफिनेटली होगा लेकिन डिस आएगा बट वह स्नौफोल के अंदर के ज्यादा नहीं होगा तो एक यह रीजन है दूसरा है एक है लास्ट वाला जैट स्ट्रीम विंटर और समर में जो हम लोग जैट स्ट्रीम की बात करते हैं दोनों का पैटर्न बिल्कुल अलग होता है ठीक है देखे करंट फेर का टो चार पर्मनेंट जैट स्ट्रीम होती है दो पर्मनेंट जैट स्ट्रीम होती है नदन हमिस्पेर में और दो होती है आपके सदन हमिस्पेर में ठीक है यह होती है पोलर और यह होती है सब ट्रोपिकल यह होती है पोलर और सब ट्रोपिकल तो यह जो सब ट्रोपिकल जैट जो 30 डिग्री, 35 डिग्री, 40 डिग्री का राउंड चलती है ये इंडिया को impact करती है क्योंकि इंडिया भी यहीं पे है तो ये जो अब ये देखें अलग-अलग दिखाया हुआ है समर में और विंटर में समर में जब jet stream आती है तो ये तिबबत के नोर्थ की साइड से चलती है क्योंकि सन नोर्थ की तरफ shift हो चुका होता है और ये तिबबत से होते हुए घूम के फिर इंडिया की तरफ entry करती है in the form of north-easterly jet stream और जो वेस्ट बेयो बेंगोल के अंतर जो depressions create होते हैं वो इंडिया की तरफ push करती है और इंडिया में rainfall होता है खेर हम यहाँ पर summer की बात नहीं करें हमारे लिए ज्यादर element नहीं है winter में इन्हीं jet stream का pattern थोड़ा अलग हो जाता है क्योंकि हमारा जो sun होता है सूरिया देवता होते हैं वो southern hemisphere में shift हो जाते हैं तो तिब्बत और हिमालय को hit करती है और दो ब्रांची के अंदर divert हो जाती है एक ब्रांच चलती है north of तिब्बत जहां पहले चल रही थी दूसरी ब्रांच चलती है south of हिमालय तो गैंगेटिक प्लेंस की बात कर रहा हूं यह जो south वाली ब्रांच होती है इसी को western disturbance बोलते है जो की rainfall लेके आती है Mediterranean से बट इस बार दिक्कत ये हुई के भाईया ये जो south westly jet stream है ये इस बार जो है north की तरफ shift हो गई है इसके अंदर अभी तक bifurcation हुआ ही नहीं bifurcation होगा नहीं तो moisture इंडिया में आएगा कैसे western disturbance आएगा कैसे rainfall आएगा कैसे snowfall आएगा कैसे ये एक reason यहाँ पर नज़र आता है jet stream क्या होता आपको बहुत अच्छे से पता अगर आपने थोड़ा बहुत NCRT पढ़ा है अपर atmosphere में 9, 10, 11, 12, 13 km उस height पे जाके जो है बहुत fast high velocity wind चलती है 250, 324, 400 km पर आवर तक की speed इसकी हो सकती है तो ये Mediterranean Ocean से लेके आती है moisture और India में आके जो है उसको rainfall करती है that's it इस बार नहीं हो पाया क्योंकि ये northward shift हो गया है ये तीन reason है जिसकी वज़े से snowfall नहीं हुआ है इसका एक reason ये भी हो सकता है कि हमारे जो Arctic Sea है वो गरम हो रहा है जिसकी वज़े से हमारी जो jet stream है north की तरफ shift हो रही है और भया जब north की तरफ shift होगा तो ये southern बनाद तो गायब हो जाएगी न तो ये गायब हो जाएगी तो बनेगा नहीं सिदी सी बात है तो ये प्रेश वाह जाएगी तो तो अगर तोड़ बहुड होगा भी तो मेढ आएगी तो तो अएगी तो अवाह उज़ जाएगी तो पैड तो एड फटी तो आएगी तो नहीं थेके चलो next article that we have is ये लिगल दिस्पूट ओर AMU's minority status तो actually last week भी we try to cover this topic but there were not enough details लेकि इस बाद थोड़ी detail आ गई हैं तो let's cover this पहली बात तो ये है के भाई what is the criteria to declare an institution as a minority institution ये बहुत बड़ी बात है और इसका answer हमारे constitution के अंदर आपको ठीक ठाक मिल जाता है article 31 क्या कहता है कहता है that all religious and linguistic minority ध्यान देना है हमारे constitution के अंदर सिर्फ religious minority ही नहीं linguistic minority की बात भी करता है तो ऐसी कोई भी community जो religiously और linguistically minority है अब minority मतलब less than 50% minority के मतलब 2, 3, 4, 5% नहीं होता अगर आप 50% से कम हो भाई आप minority में हो all religious and linguistic minorities with a fundamental right भाई उनका एक मूल अधिकार है fundamental right है to establish and administer educational institution of their choice वो जैसा मरजी चाहें अपने हिसाब से अपनी खुद की community के लिए उसकी growth के लिए उसके culture को protect करने के लिए language को protect करने के लिए अपना एक अलग से educational institution खोल सकते हैं जहां पे वो अपनी community के लोगों को educate करेंगे यह है basically पुरा मामला ठीक है अब देखें जरा इसी का close to क्या कहता है the state maintains equality of treatment in granting aid to all education institutions irrespective of their minority status ठीके जी तो सरकार जो है वो सभी को equal तरह से treat करेगी doesn't matter कि वो minority institution है या non minority है अब देखें जरा क्योंकि यह minority institution है किसी specific minority के लिए बनाए गए है चाहे वाई linguistic हो चाहे religious हो इसका मतलब इनको कुछ special अधिकार होंगे जो normal institutions को नहीं होंगे क्या है वो अधिकार देखे जरा एक तो यहाँ पर जो SCST reservation है वो यहाँ पर काम नहीं करेगा सीधी सी बात है क्योंकि यह special है दूसरी बात यह जो education institution है वो सिर्फ higher level पर ही नहीं primary level, secondary level professional education सभी में लागो होगा उसके लावा इसकी जो 50% seats है ठीक है वो अपनी community के लिए reserve कर सकते है even इनके जो employees है जो वहाँ पर काम करते हैं उनको लेके भी यह कुछ खास rules बना सकते हैं अगर वो चाहें कि यह employee हमारी community से ही आए तो आ सकते कोई दिक्कत नहीं है यह मालो जो है पूरे का पूरा चल रहा था अब देखिए एक case आया था Supreme Court का 2002 के अंदर जिसमें Supreme Court नहीं कहा that a minority is to be determined by the concerned states demography not the national population अब जैसे मालो उत्तर प्रदेश के अंदर एक minority institution है किसी particular religious group का तो यह जो minority declare national level के हिसाब से नहीं है state के हिसाब से होगा जैसे मालो अगर आप North East India की बात करे तो वहाँ पे कई सारे states ऐसे है जहाँ पे Christianity more than 50% population है तो वहाँ पे Christianity जो है वो majority में है अगर तो क्या वहाँ पे Christians North East के अंदर education institution set up कर सकते है by taking the advantage of article 30 answer is no तो Christians चाहे वो इंडिया के अंदर बताया था ठीक है थोड़ा सा AMU की क्योंकि मामला AMU का है अलाब अलिगर्ड मुस्लिम निवर्सिटी तो इसको खलका सा इसका historical perspective देख लेते हैं ज़्यादा important नहीं है बढ़ थोड़ा बहुत history के perspective से so अलिगर्ड मुस्लिम निवर्सिटी को set up किया गया था और इसको set up करने का ही परपस था कि जो backwardness है मुस्लिम कमुनिटी में है ना professional, educational, social उसको थोड़ा सा improve किया जाए और modern education जो है मुस्लिम कमुनिटी के जो है students जो है उनको दिया जाए ये basically इसका main purpose था और इसको फिर बनाया गया बाद में फिर अलिगर्ड मुस्लिम निवर्सिटी act 1920 याद करें वो British का जमाना है तो इनों ने माव कोलेज और मुस्लिम निवर्सिटी आसोशेशन को भी M.U. के नदर include कर दिया हलाकि उसके बाद थोड़े इसके नदर changes किये गए 1951 में जो है अलिगर्ड मुस्लिम निवर्सिटी को एक religious education for Muslims जो है उसको डिकलेर कर दिया गया और finally इसको as a minority institution डिकलेर कर दिया गया 1951 act Muslim निवर्सिटी को अलिगर्ड मुस्लिम निवर्सिटी को एक minority institution डिकलेर करता है तो कानून ने इसको डिकलेर किया हुआ है पहली बात तो यह है 1965 के अंदर भी थोड़ा बहुत इसके अंदर changes उगारा हुए इसके अंदर जो है जो executive है उसकी थोड़ी power बढ़ा दी गई government of India के थोड़ा यहां पर निकलूड किया गया वो सब भी होता है और AMU को काफी ज़्यादा funding जो aid है वो central government से आती है around 1500 क्रोड के आस पास यह सरकार निया भी जो है कोड़ के अंदर बताया है basically ठीक है उसके लावा 1967 में फिर एक case आया जिसे जो है एस अजीज बाशा case कहते हैं against university of India इस case में अंदर actually 1951 और 1965 को जो amendment है उनको challenge किया गया था और इस case में यह कहा गया था कि साब यह minority institution है सरकार को इससे बाहर रहना चाहिए हम जो मर्जी करें हमारा syllabus जैसा मर्जी हों किसी हिसाब से पढ़ाएं किस employee को hire करें सरकार कैसे कोई लेना देना नहीं है यह इसके अंदर argument दिया गया था लेकिन सुप्रीम कोट ने इसको reject कर दिया सुप्रीम कोट ने इसको यह कहा that AMU was neither established nor administered by the Muslim minority तो इस case के अंदर जो argument दिया गया था यह था किसाब जो Muslim university है उसको set up करने के लिए जो पैसा है जो resources है वो Muslim community ने दिये हैं इसी लिए सरकार का इस पे कोई दखल अंताजी नहीं होनी चाहिए that was the argument but ऐसा actually में है नहीं facts क्या कहते हैं British government ने भी काफी पैसा around एक लाख रुपे के आसपा जो है इस university को set up करने के लिए दिया था apart from non-muslim community से भी काफी ज़्यादा donation और funding यहाँ पे आई थी आज भी Indian government काफी पैसा देती है aid के रूम में तो यह कहना के जो अलिगर्ड मुस्लिम निवासिटी है वो सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम के दुवारा set up किया गया था इस argument को Supreme Court ने जो है खास दमदार माना नहीं और Supreme Court ने यह कहा यह मामला बनता है जब सरकार जब Supreme Court ने इस verdict सुनाया तो भीया देश में होगे protest प्रोटेस्ट के देखते हुए उस सेमें की जो सरकार थी 1981 के अंदर amendment किया गया और इस amendment दुबारा से कहा गया कि यह university एक minority जो है status उसको दिया गया फिर मामला घूमते फिरते जो हा जाता है 2005 के अंदर 2005 का मामला यह बनता है कि अलिगर्ड मुस्लिन निवर्सिटी के अंदर 50% जो सीटें थी पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल सीट के लिए मुस्लिम कंडिडेट के लिए रिजर्व कर दी गई अब किसी ने जो अलाबाद आई कोट में इसके खिलाब केस कर दिया और अलाबाद हाई कोट ने 2006 के अंदर इसको खारिज कर दिया कि भई आप 50% सीट मुस्लिम के लिए जो है रिजर्व नहीं कर सकते उस समय की बात है जब सेंटर के अंदर Congress Government हुआ करती थी of course तो Central Government Union of India और University दोनों ने Supreme Court के अंदर अपील किया 2006 में अलाबाद High Court के मामले के अगेंस्ट लेकिन 2016 नाते आते Union of India ने उस मामले से विड्रो कर लिया है अभी सिर्फ और सिर्फ अलागाड Muslim University ही अकेले उस case को pursue कर रही है Supreme Court के अंदर ये मामला है Supreme Court को यहाँ पर बेसली दो चीज़े decide करनी है पहला तो decide यह करना है कि minority institution को minority किसी institution को minority status अगर देना है तो उसके लिए क्या criteria होना चाहिए दूसर argument यहाँ पर दिये जाता है whether an institution established under the status can enjoy the such status मतले कि यह बात है कि अगर किसी institution को central government के दोरा या state government के दोरा कानून बना के establish किया गया है तो वो minority institution नहीं होगा वो तो state institution हो गया है न क्योंकि वो act के थूँ आया है और जो अलिगर मुस्लिम निवसिटी है यह 1951 act, 1965 act, 1980 act ठीक है उसके अंदर इसको establish किया गया है तो इसलिए इसे minority status नहीं दिया जाना चाहिए यह argument यहाँ पे दिया गया है हालांकि अभी central government ने एक और argument दिया है हमारे solicitor general ने court के अंदर उन्होंने यह कहा कि साब जब मुस्लिम निवसिटी बनाई गई थी AMU बनाई गई थी तो यह इसलिए बनाई गई थी ताकि यहाँ पे जो पढ़ने वाले लोग हैं वो British India के interest के साथ align कर सकें British India और Muslim University की administration के बीच में यह understanding थी that we are loyal to you ठीक है we are loyal to Britishers that was the argument और क्योंकि यह इस basis पे बनाया गया था तो आज के समय में इंडिया में हम लोग इसे as a minority special status नहीं दे सकते हैं ठीक आप तो इंडिया आजाद हो गया है तो वो बात इन्हों नहीं आपे कही है हलागि Supreme Court ने यह कहा कैसे कोई लेना देना नहीं है Supreme Court ने यह भी कहा है कि minority institution का मतलब यह कता ही नहीं होता कि वो government के against में हो इंडिया में बहुत सारे minority institutions ऐसे हैं जो कि central government की favor में बात करते हैं तो सिर्फ यह माल लेना कि minority institution है वो सरकार के against में ही है तो ऐसा जुरूरी नहीं होता है Supreme Court ने observe किया है तो यह कुछ argument इससे में Supreme Court में चल रहे हैं let's see आगे कहां तक जाते हैं और क्या इसका verdict आता है that would be very interesting to see तो उस दिन का हम लोग वेट कर लेते हैं फिलाल के लिए ठीक है चलिए North India में भही भयंकर cold wave चल रही है शीद लहर चल रही है कहीं लोगों की death भी होगी unfortunately हर साली होता है तो उसके बारे में एक आटिकल छोटा सा दिया हुआ है science वाले section से तो क्या impact हो सकता है cold wave का इस से जाने से पहले let's see what is the definition of the cold wave cold wave की definition अगर हम लोग IMD की बात करें Indian Meteorological Department की बात करें तो वो कैसे define करता है वो कहता है cold wave when the minimum temperature is less than equal to 0, 4 degree centigrade ठीक है मतलब 4 degree centigrade से कम या बराबर temperature होता है तो इसे आप cold wave कह सकते हो यह उन्होंने कहा है फिर एक होता है severe cold wave when the temperature is less than equal to 0, 2 degree centigrade तो वो हो गया severe cold wave ठीक है और cold day किसको कहते है जब minimum temperature 10 degree centigrade होता है plain areas में जैसे दिल्ली में माल लो ठीक है लखनों में माल लो तो उसे हम कहेंगे cold day hilly areas में जब temperature 0 degree होता है उसे बोलते है cold day तो यह IMD की definition है तो इसका मतलब official definition है इसे आप use कर सकते हो अपने exam करा के अंदर ठीक है अ cold wave is meteorologically event generally characterized by जब एकदम से temperature काफी कम हो जाए यस एर प्रेशर एकदम अचानक से काफी जादा बढ़ जाए राइट temperature बहुत जाद increase हो जाता है temperature काफी down चला जाता है wind की speed बढ़ जाती है frost conditions हो जाती है impact क्या है cold wave का आपको भीया hypothermia हो सकता है ठीक है hypothermia एक ऐसी condition होती है कि जब हमारी body के अंदर heat का loss जादा होता है ठीक है when a body loses heat faster than it can generate it हमारी body heat generate करती है 37 degree centigrade temperature maintain करना होता है वो तो हमारी body हमेशा करती रहती है क्योंकि हम लोग food consume करते हैं उसे हम energy मिलती है हम लोग lose करते है लेकिन जब body lose जादा कर रही है और generate कम कर रही है तो उस case में hypothermia हो सकता है इससे confusion, shivering और कभी-कभी death भी हो सकती है खासका जो mountaineering करते हैं लोग वहाँ पे hypothermia के chances काफी ज़ादा हो जाते है respiratory disease अस्थमा, bronchitis वगर अगर अगर आगो पहले से है तो और खराब हो जाएगा तो सांस लेले में प्रोलम आपको हो सकती है क्योंकि atmosphere के अंदर oxygen थोड़ी सी कम होती है तो heart को ज़्यादा pump करना पड़ता है normal temperature को maintain करने के लिए तो cardiovascular diseases भी आपको होने के chances है उसके लावा social interaction सर्दी में बाहर कोई निकलता ही नहीं सब घर के अंदर ही बैठे रहते हैं गर्मियों में लोग बाहर जा रहे हैं एक दूसरे से मिल रहे हैं कोई तांस खिल रहा है कोई हुका पी रहा है कोई मोज मस्ती कर रहा है गपे मार रहा है मार्केट में निकल रहा है पार्क में जा रहा है घुमने फिरने सर्दी में ऐसा कोई नहीं करता सब आपना रजाई में दुबक्के बैठे रहते हैं तो सोशल इंटरेक्शन कम है उसकी वज़े से आपका मूर स्विंग्स हो जाते हैं मूर फलक्चुएशन होती है खासकर जो ओल्ड एज पीपल है यंग लोग तो फिर भी रील विल देख रहे रहते हैं वटसेप करते रहते हैं कुछ मूवी गरह देख लिया ओल्ड एज में तो सोशल इंटरेक्शन बहुत ज़रूरी होता है नहीं तो लोन्नी लेंस फिर होती है तो मूर फलक्चुएशन काफी ज़ादा होती है क्यों कई दिनों तक सूरिय दिखाई नहीं देता है और सन का हमारे मूड से डारेक्ट रिलेशन होता है फोगी कंडिशन से रहती है सन निकलता नहीं है पागल हो जाते हैं लोग सन को देखने के लिए तो मूड स्विंग तो डेफिनिटली होता है स्लीप डिस्रप्शन होती है अगर आपको ठंडी जादा लग रही है रात को तो आपको नीद बार-बार खोलती रहती है स्लीप जो है डिस्रप्शन होती है ये आपकी मैंटल हेल्थ के लिए थोड़ा खतरनाग होता है उसके लावा हमारी क्रोप्स के लिए डेंजरस है खासकर जो हमारी वेजटेबल्स है होटी कल्चर है फ्लावर अगर अगर रहे लगाया हुआ है फ्रोज्ट अगर हो जाता है तो डेमेज हो जाती है हमारी कोटन क्रोप्स के डेमेज हो जाती है उससे एनिमल्स को भी काफी रिस्क करता है क्योंकि बहुत कोल्ड कंडिशन सगर होती है तो फोडर प्रोपर तरीके से ग्रो नहीं कर पाता है और फोडर नहीं होगा तो हमारे अनिमल्स को न्यूट्रेंट नहीं मिलेगा येस ट्रांस्पोर्ट सेक्शन इस बार तो कितनी सारी फ्लाइट जो है वो डिले हो रही है कैंसल हो रही है ट्रेंस टाइम पे नहीं आती पूरे पूरा सिस्टम ही खराब हो जाता है तो ट्रांस्पोर्टेशन के लिए बड़ा खतरनाग है भई उसके लावा अनर्जी कन्जंप्शन बढ़ जाती है घरों के अंदर भी स्पेशली हीटर जोग चला रहे होते हैं गीजर चला रहे होते हैं गरम पानी कर रहे होते हैं है ना वह आपके रिकृर्मेंट्स बढ़ जाती है उसके लावकर आप hilly areas की बात करें तो water supply disturb हो जाती है क्योंकि पानी पूरी तरह से freeze हो जाता है pipes पूरी तरह से freeze हो जाते है कुछ साल पहले तक बार ऐसे मैं मनाली में trap हो गया था बदे celebrate करने गया था और इतना trap हो गए इतना ज़दा snowfall हुआ कि वहां के जो pipe के अंदर पानी है वो पूरी तरह से freeze हो गया और हम लोग 2-3 दिन तक नहा भी नहीं पाए तो that was the situation और ऐसा हो सकता है hilly areas भी या और regularly होता भी है चीक है तो ये कुछ issues है cold way को लेके और I think ठीक ठाक आप आपको समझ आ गया होगा then we have a topic code मुलार पेरियार डैम तो एक तो आपको ये पता होना चाहिए के मुलार पेरियार डैम है कहाँ ठीक है इसकी location कहाँ वो भी ब्लिल इंट्रेस्टिंग है location ये नहीं बहुत पुरानी कहानी है और ये कहानी अंग्रेजों के जमाने की है भाईया और बात ऐसी है कि एक डैम बनाया गया केरला के अंदर ठीक है डैम तो बना केरला में है लेकिन इसको manage कोन करता है तमिलाडू इसको manage करता है 999 ईयर्स के लिए 1886 में इसको lease पे लिया गया था मतलब हजार साल के लिए लगबग इसको लीस पे लिया गया था और ये एक डील हुई थी between महराजा ओफ ट्रैवन कोर and Secretary of State for India for the Peria Irrigation Works तो उस समय केरला को ट्रैवन कोर हम लोग बोला करते थे उसके महराजा के बीच में और इनके बीच में हुआ था अंग्रेजों को लगा था कि आरे इंडिया तो हमारा ही है इंडिया कहां जाने वाला है ये तो हजारों लाकों साल दग हमारा ही रहेगा तो उन्होंने हजार साल के डील कर लिया उनको यह नहीं पता था कि थोड़े दिन में तुमें यहां से भगाने वाले हम लोग वो डील आज भी रही और तमिनालू इसको मैनेज करता है बना हुआ यह केरला में है ठीक है और यहाँ पे देखे ज़रा यह है आपका इडूकी डैम और यह है आपका पेरियार डैम तो पेरियार डैम के वहाँ पे जो बनी हुए है इस लेक उसे पेरियार लेक कहते है और जो पेरियार नैशनल पार्क है वो भी यहीं पे है मतलब इस लेक के चारो तरफ एक पार्क है जिसे आप पेरियार नैशनल पार्क कहते है पेरियार रिवर जो है यहाँ से फ्लो करती है ठीक है इससे थोड़ा आप उपर जाओगे लूकी है इतना तो आपको location के basis भी याद रखना है ठीक है तो अगर exam में अगर पूछे के वहिया कौन से state में है तो state है केरला manage किया जाता है तमिलाडू के द्वारा अब क्योंकि ये बहुत पुराना डैम है और ये एक machinery gravity डैम है ठीक है concrete उगारा का यूज़ करके इसको बनाया गया है bricks and concrete उस समय में इसी चीज़ से बनाया करते थे उस जमाने में क्योंकि ये technology सस्ती बढ़ती है लेकिन issue है इसके safety को लेके केरला का कहना है के साब जी ये बिल अचानक से बहुत बारिश हो जाती है इसका level बढ़ जाता है और जो water का level बढ़ेगा तो definitely वो pressure exert करेगा इसकी जो walls है वो इतनी strong है नहीं कि उसको bear कर सकें तो वो तूटने के chances है even कहीं बार उसके cracks वगरा भी आ गया है जिसको बाद में maintain किया गया इवन United Nation की रिपोर्ट आय थी 2021 में जिसमें ये कहा गया कि जो मुल्लार पेरियर डैम है this is one of the one amongst the world's big dams which needs to be decommissioned मतलब इसे तोड़ दीजिए ये दुनिया के कुछ गिने चुले dams में से हैं जो इतना पुराना है कि इसकी safety को लेके concerns है और अगर भहिया ये तूट गया इसका structure अगर damage हो गया तो कम से कम 35 लाख लोग वो डूब सकते हैं threaten हो सकते हैं और उनकी जान को खत्रा हो सकता है तो मतलब एक genuine report है केरला की सरकार भी यही कहती है तो केरला की government कहती है कि क्यो न यहाँ पर एक नया dam बनाया जाए इसको तोड़ा जाए नया dam बनाया जाए तमिलाडू का ऐसा लगता है अगर इसको तोड़ दिया और जो नया dam बनेगा उसके वो तो maintain नहीं कर सकता उसके तो अ dangerous है क्योंकि काफी population रहती है केरला की तो दोनों को लेके अपने अपने concerns है मामला Supreme Court में भी गया हुआ कहीं बार और अभी 2022 के अंदर Supreme Court ने एक supervision committee बनाई है जिसके अंदर कई experts लोग हैं दोनों ही states के साथ है technical है central government से भी है तो वो expert group जो है इसको अभी देख रहा है 2006 के अंद थोड़ा सा issue हो गया तो यह मामला तब से लेकर Supreme Court के अंदर भी चल रहा है अभी भी चली रहा है let's see इसके अंदर क्या होगा लेकिन केरला ने इसको अपनी state assembly में इसको endangered category के अंदर रखा है और यह कभी भी तूट सकता है अगर यह तूट गया तो फिर समझे बहुत बड़ एक international level पे ग्लोबल लेवल पे एक बहुत बड़ा disaster हो सकता है तो यह बनता है पुरा मामला Cardamom Hills of Western Ghats in Thakdi, Iduki district of Kerala वहाँ पे यह बना हुआ है तो याद रखना है Cardamom Hills वहाँ पे कहीं तरह की hills हैं याद रखना है Cardamom Hills, Cardamom Hills, Cardamom Hills, Cardamom Hills पूछेगा प्रिलिंस में आपसे ऐसे ही questions आपसे पूछे जाते हैं ठीक है, the dam is located in Kerala on the river Periyar but operated by the Tamil Nadu that we already know तो this is the detail about the Mullar Periyar Dam, ठीक है, चलिए जी, तो dam safety bill यह तो self study के लिए मैंने डाला है, तो इसको भी आप पढ़ सकते हो, ठीक है, यह Parliament के अंदर इंटर्डियूस किया गया है आगे बढ़ें तो reclaiming the republic and the constitution, तो भहिया इंडिया का जो objective resolution है, जो की नहरू जी ने December 30, 1946 को constitutional assembly के अंदर पेश किया था और इसको फिर बाद में adopt किया गया, 22nd of January 1947 को, और इसके basis पे फिर जो है, इंडिया के constitution का जो preamble है, वो लिखा गया objective resolution क्या कहता है, वो ये 6 points है, या पढ़ सकते हो, या आपके लक्षमी कातुगारा के अंदर भी दिया हुआ है इंडिया का preamble है ये, बहुत ही beautiful document है, आप यहाँ देख सकते हो, we the people of India क्योंकि मैं पहले बता चुक है, इसलिए पूछ रहा हूँ आप से, ऐसे और से constitution है, किस country के constitution है, जो इसी line से शुरू होते है वी the people, comment section में नीचे जुरूर बताएं, तो we the people of India having solemnly result to the constitute India into a sovereign, सोवरेन मतलब भया हमारे ओपर किसी और का अधिकार नहीं है, अपना decision हम लोग खुद ले सकते हैं, socialist, secular, secular मतलब हम किसी एक religion को support नहीं करेंगे, हम सभी को बराबर support करेंगे, democratic of course, लोग vote देंगे जो democratic है, and republic also, तो हमारा जो head of the state होगा, वो लोगों के द्वारा चुना हुआ होगा, ठीक है, वो monarch नहीं होगा, ठीक है, जैसे राजा महरा राजावा करते थे, तो यह कहता है हमारा preamble, और हमारा preamble कहता है कि इंडिया के जो citizens हैं, हम उनको justice, social, economic and political, ensure करेंगे, तो political justice भी देंगे, economic justice भी देंगे, social justice भी देंगे, और आपको liberty देंगे, किस चीज़ की liberty, liberty, सोचने की liberty, अपने views को express करने की liberty, किसी भी धर्म को मानने की liberty, किसी की पूजा करने की, प्रे करने की faith, वो हम आपको liberty देंगे, और सब को equality देंगे, किस चीज़ की equality देंगे, status की equality, opportunity, सब बराबर हो भी या, कोई बड़ा चोटा नहीं है, सब को बराबर opportunity मिलनी चाहिए, yes, यह हम लोग आपको equality देंगे, और सभी लोगों के बीच में, मन में, fraternity, भाई-चारे की भावना, वो होनी चाहिए, हर कोई individual चाहिए, गरीब हो, अमीर हो, doesn't matter, एक dignity होती है, एक individual की, उसकी एक self-respect होती है, उसका हम लोग गादर करेंगे, इंडिया के जो unity है, integrity है, हमारी जो एकता है, उसको भी हम लोग पूरी तरह से पालन करेंगे, यह इसके अंदर कहा गया था, यह इंडिया के लोगों ने खुद से वादा किया, इंडिया के लोगों ने दुनिया को बताया, देखिए भाईया, हम अपने nation को इस तरह से rule करे करेंगे, उनके representative करेंगे, तो यह इसके signature यहां पर किये गए थे, लेकिन फिर भी हम लोगों ने 26th of January 1950 का जो है, दो तिन महीने का वेट किया था, वो क्यूं किया था, वो आपको अच्छे से पता ही है, चीक है, वो बहुत historical event है, 26th of January, चीक है, यह जो है, थोड़ा सा article का ए active रहती है, specially against this particular government, क्योंकि इनका यह कहना है, कि यह जो particular government है, उसको secularism से कोई लेना देना नहीं है, यह सिर्फ हिंदित्वा की बात करती है, सिर्फ हिंदूस की बात करती है, सिर्फ majority population की बात करती है, इनका यह कहना है, इनका यह कहना है, कि minority की कोई respect नहीं है, minority को डराया ज तो ये हमारे प्रियंबल के अगेंस्ट में है ऐसा अरुना जी का मानना है ठीक है आप माने आना माने वह आपका विव हो सकता है लेकिन अरुनी जी का ऐसा मानना है तो इस आर्टिकर के दर जो भी चीज़े दी हुई है उसे फेस वैल्यू पर नहीं जाएंगे क्योंकि काफी क्रिटिकल है गवर्मेंट की लेकिन कुछ तो पॉइंट हम लोग देफिनेटी देखी सकते हैं अज यूपियसी आस्पिरेंट तो अबजेक्टिव रेजिलिशन मैंने आपको बता ही दिया जो कि बाद में प्रियंबल का जो है वो बेस बना अब बात यहां पर आती है कल्चरल सोसाइटी तभी थ्राइव कर सकती है जब उसके अंदर टोलरेंस हो ठीक है हम कोई थियोक्रेटिक नहीं है हम कोई धार्मिक स्टेट नहीं है ठीक है यहां पर कोई मैजोर्टी कोई मैनोर्टी नहीं है ठीक है यहां पर सब बराबर है तो एक यूनी डेमेंशनल स् बजाए एक ही लाइन में सोचा जा रहा है और वो लाइन है हिंदुतुवा ऐसा अरुम्याजी का मानना है इनका कहना है कि यह डाइवरसिटी की कोई रिस्पेक्ट नहीं है ठीक है तोलरेंस क्या होती है तो हमें पता ही नहीं है छोटी छोटी बात पर गुस्ता हो जाते हैं नारे लगाने लगते हैं सडकों भी आ जाते हैं ऐसा इनका कहना है तो इनका यह कहना है जो यूनिटी इन डाइवरसिटी जो बच्पन से हम लोग बोलते आ रहे हैं बहुत पराने जमाने से इनका कहना है कि आज के समय में यह डेंजर है आज के समय में को डाइवरसिटी मा आपने खा गए ऐसा इनका कहना है ठीक है तो उसको फिर आगे बढ़ाते हैं जो है इनों तो फेथ पर तोड़ी बात की है वर्शिप इनों ने बात की है क्यों इंडिन प्रेम्बल तो यह अलाओ करता है कि आप जो मर्जी फेथ पर बिलीव करें जिस मर्जी की वर्शिप करे वो आपका individual एक right है उसे कोई चीन नहीं सकता state नहीं चीन सकता को individual नहीं चीन सकता है ना आप क्या language बोलें क्या food खाएं क्या कपड़े पहने वो आपकी मर्जी है और यह हमारा एक heritage है जिसके उपर हमें proud feel करना चाहिए लेकिन यह जो हमारा national heritage है historical heritage है इसके उपर थोड़ा स फिलाल danger चल रहा है कोई government diversity को मानती ही नहीं वो one color one religion one nation one thought one god उसकी बात कर रही है ऐसे इनका कहना है तो थोड़ा सा critical तो है of course government के right उसके लावा थोड़ा आगे बढ़ें तो diversity कब इंडिया बहुत मज़ेदार चीज है जैसे अगर हम लोग दशाहरे की बात करें festivals की बात करे तो इंडिया में एक ही तरह का festival अलग अलग तरीके से celebrate किया जाता है और यही हमारी beauty भी है हमारे देश की जैसे इन्होंने यहां पर example कुछ दिया है जैसे दुर्गा पंडाल ठीक है तमिलाडु में नवरात्री ठीक है नोर्थ हिने में दशेहरा राम लीला यह सब की जाती है हाला कि एक religion एक common factor है ओल ओवर इंडिया लेकिन उसकी practices भी different है क्योंकि हिंदू की कोई ऐसी specific book नहीं है कोई commandments नहीं है आप जो मर्जी करें उसको follow correct kind of way of life ठीक है कुछ लोग कहते है के हिंदू religion है ही नहीं यह तो way of life है हर कोई अपने तरीके से जी सकता है आप किसी को भी गोड मान सकते हो किसी को भी पूजा कर सकते हो हर किसी के individual गोड होता है आपके गाउं में आपकी community में है ना एक pan गोड होता है अब कुछ भी करिए मैं तो बहुत सरी liberty देता है ऐसा इनका कहना है कि यही एक इसकी diversity ही इसकी beauty है लेकिन अगर आप किसी एक गोड के नाम पे कि diversity को खतम कर रहे हो तो बेसिक लिए आप इंडिया के national heritage को खतम कर रहे हो ऐसा इनका कहना है और यह इनोंने direct जो reference दिया है वो अभी राम temple का भी दिया है तो इंडिया being a secular state ठीक है और उमीद की जाती है कि हमारे जो politicians हैं वो बहुत ज़ादा state level पे religious functions के अंदर participant ना करें आप individual level पे कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं है वो आपका personal matter है बट जब आपकी political life होती है जब आपको एक नाराजनेता बन जाते हो तब आपको यह ensure करना पड़ता है कि सभी religion को सभी communities को equally treat किया जाए because वो हमारे preamble की demand है हमारा preamble हमसे वो चाहता है हमसे करवाना चाहता और आपको करना चाहिए लेकिन इनका कहना है कि भाहिया जिस तरह से राम टेंपल को लेकर पुरा political issues जो है वो बनाया गया तो यह कहीं न कहीं politics और religion का mixture है तो political religion का mixture तो कर इंडिया में हमेशा सही रहा है लेकिन इतना जादा integral कर देना उसको यह कहीं न कहीं एक सही रास्ता नहीं है ऐ यही कुछ वीचार ब्यारम बेडिकर जी के भी थे ठीक है यही कुछ वीचार जो है ब्यारम बेडिकर के साथ साथ बहुत सारे जो constitutional assembly के अंदर members थे उनके भी थे even अगर आप देखें तो जो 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 रादा कृष्णा जी थे रादा कृष्णा जी उन्होंने भी ऐस ठीक है वो नहीं होना चाहिए ऐसा इनका कहना है तो उसके बाद ही इनोंने थोड़ा सा तो यह अध्या में भी जो temple है उसके context में बात कर रही है और यह कुछ कुछ चीज़ इनोंने यहां पर कही है इनका कहना के देखी या political party तो political parties are not permanent right आएंगी जाएंगी लेकिन nation is always there औ nation तभी रह सकता है जब उसके इंदर tolerance रहे ठीक है एक दूसरे के लिए रिस्पेक्ट रहे तो एक political party कर इस तरह की चीज़े करेगी तो हमारे future को लेके future generations को लेके भी खतरा है ऐसा इनका कहना है ठीक है तो इस context में थोड़ा इसको हम लोग end करते हैं हाला कि काफी political सा है और क क्रिटीकल है government के लेकिन यह प्रियंबल के context में आप definitely देख सकते हो being a citizen of India being a UPSC aspirant being a responsible citizen हमारा individual level पर community लेवल पर यह फर्ज बनता है कि हम इन values की respect करें जो हमारा constitution कहता है जो हमारा preamble कहता है क्योंकि society अगर इस हिसाब से चलेगी तो एक better or stable society होगी ठीक है चलिए तो इसी के अला कि मुझे कुछ खास दमदार लगे नहीं बट ठीक है आज हम यहीं पर समाब्द करते हैं सभा को ठीक है thank you very much all the best जैहिंद जैजवान जैकिसान